Hello welcome my friends and my dear student class tenth के स्टूडेंट हैं तो आज पूरा वीडियो देखिएगा। ओएमआर सीट में आपको जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मिलेंगे इस पार्ट से, प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन पार्ट से, तो आपको 100 परसेंट वहाँ मिल जाने वाला है। तो जरूर आज देखिएगा। इसमें हमने 50 क्वेश्चन लिया हूँ। अगर 50 क्वेश्चन में नहीं फंसा तो नहीं फंसेगा, वैसे फंसेगा मुझे पता ही है। साथ ही साथ यहाँ पर हम डिटेल बताएंगे, कहने का मतलब आप समझ रहे हैं ना, जो विकल्प होंगे उससे रिलेटेड चीज़ें बताते जाएंगे, और आपको अगर वो क्वेश्चन नहीं मिल रहा है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन मिलेगा। मतलब हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट आपको क्वेश्चन मिलेगा। क्वेश्चन पचास क्वेश्चन कुछ होता है, आप समझ सकते हैं। तो पचास क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसके पहले मैं सबसे पहला पार्ट लेकर आया था, किसमें आपका वो chemistry था, ये physics का है। इसके बाद मैं बायोलॉजी का एक एक पार्ट, मतलब सभी में का जब आपका एग्जाम आ रहा है उससे पहले पहले मैं ऑब्जेक्टिव खत्म कर दूंगा, मैराथन, ठीक है। फिर लास्ट में जब पेपर आपका जब होने लगेगा उसके एक दो दिन पहले मैं रिवीजन मारूंगा, टोटल सभी पार्ट का मैराथन सभी को कॉम्बिनेशन करके बना दूंगा। तो यहाँ पर आज आपका है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, जो कि आपके सामने यहाँ पर दिख रहा होगा। अगर आपको दिख रहा हो तो यहाँ पर सामने देख सकते हैं, तो ये ठीक है class 10 के लिए। Exam all tentative questions for all board, मतलब सभी बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि यूपी बोर्ड में है और बिहार बोर्ड में है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जहाँ चाहें वहाँ आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अब इसको हम चलते हैं दिखाते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए हम अगले पेज पर हम बढ़ते हैं, पहले अब अगला पेज दिखाते हैं। तो अगला पेज हमारा यहाँ पर है, सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये रहा, ठीक है, ये रहा आपका क्वेश्चन। और यहाँ पर आपका देख सकते हैं, तो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या है, यहाँ पर पढ़िए, आपका यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका है, देखिए निम्नलिखित में से बोला जा रहा है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो लेंस बनाने में प्रयुक्त नहीं होता, मतलब लेंस आप इसका इसमें किससे नहीं बनता है, ये बताना है। बताइए आपका लेंस किसमें से नहीं बनता, आप खुद से समझ सकते हैं, जल, कांच, प्लास्टिक, मिट्टी। अब बताइए किसमें नहीं बनेगा, खुद ही समझ सकते हैं कि हमारा जो लेंस बनता है वो आपका मिट्टी से नहीं बनेगा। किससे नहीं बनेगा? आपका मिट्टी से नहीं बनेगा, मिट्टी से नहीं बनेगा, ये सही होगा, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला है क्वेश्चन, यहाँ पर है कि मोटर कार के हेडलाइट में, मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है, मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है। क्वेश्चन ना दिखाई दे तो थोड़ा एचडी क्वालिटी में कर लीजिएगा, आप टेन एटी पी में देखिएगा, दिखाई देगा। पहला है समतल दर्पण, और दूसरा है उत्तल दर्पण, तीसरा है उत्तल दर्प, उत्तल लेंस, और अगला है अवतल दर्पण। मतलब सभी दर्पण और लेंस, उत्तल, समतल, अवतल, दर्पण और लेंस की चर्चा की गई है। और किसमें वो पूछा जा रहा है, मोटर कार के हेडलाइट में। मोटर कार का जो हेडलाइट होता है आप देखे होंगे, उसमें हमारा जो, आप बताइए उसमें लेंस यूज होता होगा कि दर्पण, पहले तो आप ये क्लियर कर लीजिए। <clears throat> कि उसमें लेंस यूज होता है दर्पण, तो आप खुद समझिए उसमें आपका दर्पण यूज होता है। क्या यूज होता है? दर्पण। दर्पण का मतलब उसमें आपका reflection कराया जाता है, परावर्तन कराया जाता है ताकि फोकस एक जगह जाके, तो उसमें हमारा जो है दर्पण होगा और दर्पण हमारा कौन सा होगा? अवतल दर्पण होगा। कौन सा दर्पण होगा उसमें? हमारा अवतल दर्पण होगा, मतलब हमारा ये वाला सही होगा, अवतल दर्पण, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं अगले पेज पर। तो अगला पेज हमारा यहाँ पर है, ये अगला पेज यहाँ पर है, ठीक है। ये है तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें बोला जा रहा है कि प्रकाश की किरण गमन करती है। अब बताइए प्रकाश की किरण गमन करती है कैसे? गमन, किरण जो होता है सीधी रेखा में गमन करती है कि टेढ़ी रेखा में गमन करती है या फिर आपका किसी भी दिशा में गमन कर सकती है, इनमें से कोई नहीं। अब बताइए प्रकाश कैसे गमन करती है? प्रकाश की जो किरण होती है वो आप बताइए सीधा जाती है कि टेढ़ी जाती है कि किसी एक ही दिशा में जाती है कि इनमें से कोई नहीं, आपको ये बताना है। तो प्रकाश की किरण हमेशा सीधी रेखा में जाती है। किस में जाती है? आपकी सीधी रेखा में जाती है, मतलब ए सही है इसमें, ठीक है, ए सही है। इसका पीडीएफ हम दे देंगे, चिंता मत करिए, इसका पीडीएफ हम दे देंगे, टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा पीडीएफ इसका। आपको कमेंट कर देना, पहले आपको यहाँ पर कमेंट कर देना है वीडियोज में अच्छा लगा कैसा लगा रिस्पॉन्स दीजिए। टेलीग्राम चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाइए, वहाँ पर हम इसका पीडीएफ डाल देंगे। और ऐसा नहीं है कि इसमें पीडीएफ डालेंगे जिसका आंसर की भी नीचे आंसर की पूरा टोटल है, आंसर की इसका टोटल, ऐसा नहीं है कि आपको हल करेंगे। प्रैक्टिस करिए, नीचे आंसर की मिलाइए, प्रैक्टिस करिए और नीचे आंसर की मिलाइए, ओके। चलिए यहाँ पर हम अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि किसी प्रतिबिंब, sorry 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 sorry, तो अगला है आपका कि किसी बिंब का, मतलब किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी होगा, सीधा होगा, बिंब से बड़ा पाया गया है तो वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए। इसमें यही बोला जा रहा है कि जब आपका जो प्रतिबिंब है वो जो है मतलब किसी का अवतल दर्पण द्वारा बनाया जा रहा है और प्रतिबिंब जो है आभासी बन रहा है, सीधा बन रहा है और बड़ा बन रहा है, मतलब आपका प्रतिबिंब जो है वो आपका आभासी बन रहा है, सीधा बन रहा है और उसके साथ साथ आपका वो प्रतिबिंब बड़ा बन रहा है। तो कब बनता है ऐसा? अब अब आपको क्लियर करना है कि मुख्य फोकस पे जब वस्तु वक्रता केंद्र के बीच में रखते हैं तब बनता है कि वक्रता केंद्र पर रखने पे बनता है, वक्रता केंद्र से बाहर परे बनता है, या ध्रुव के और मुख्य फोकस के बीच में। इसका वीडियो हम बनाए हैं, देख लेना, वहां से समझ आए, क्योंकि आपको अवतल दर्पण, दर्पण और लेंस पर प्रतिबिंब का बनना आप अच्छी तरीके से सीख लीजिएगा। हम शॉर्ट वीडियो जल्द ही लेकर के आएंगे, इसका आपको वहां से भी कंफर्म हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर समझना है आपको कि आखिर इसमें से कौन सा सही होगा, तो इसमें हमारा डी सही होगा। मतलब ध्रुव और मुख्य फोकस पे जब हम रखते हैं तो वो आभासी हो जाता है और सीधा भी हो जाता है और बड़ा भी हो जाता है। यही एक स्थिति इसमें होती है जो हमारा, इसमें हमारा क्या सही होगा, इसमें हमारा डी सही होगा। कौन सा सही होगा? डी सही होगा, ठीक है। हम चलते हैं अगले पेज पर। तो अगला पेज हमारा यहाँ पर है अगला पेज, ये देखिए इसमें है आपका कि यदि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी या वक्रता त्रिज्या आर हो तो, तो हमें इसमें से बताना है कि कौन सा सही होगा। अब डिटेल इसका थोड़ा सा हम समझाते हैं। जब फोकस दूरी पर हमारा सूत्र क्या होता है, कहने का मतलब अब सूत्र इसमें से पता होगा तो समझ लीजिए कि आपका इसमें फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या, फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या की बात हो रही है, ठीक है, फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या की चर्चा हो रही है। तो फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या का मतलब होता है आर जो होता है, आर बराबर, जो आर बराबर होता है वो होता है क्या, अब दिमाग लगाइए, आर बराबर होता है टू एफ, क्या होता है टू एफ, ठीक है। तो दिमाग लगाइए आर क्या है, वक्रता त्रिज्या है, आर क्या है आपका, वक्रता त्रिज्या है। मतलब वक्रता त्रिज्या जब निकालना हो तो फोकस दूरी का दोगुना होता है, और जब फोकस दूरी निकालना हो तो वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। याद कर लीजिए, अभी बहुत क्वेश्चन में आपको काम आएगा और एक अंक का आपका पेपर में हंड्रेड परसेंट आने वाला है, ध्यान दीजिएगा। वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दोगुना होता है और फोकस दूरी का फोकस दूरी का वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। जो फोकस दूरी होता है वो वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। इसका मतलब इसमें हमारा पहला सही हो जाएगा। कौन सा सही हो जाएगा? पहला। और दूसरे को हम पढ़ते हैं कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। प्रकाश का वेग जो होता है वो कम से कम किसमें होता है? निर्वात में होता है कि जल में होता है कि वायु में होता है कि कांच में होता है? ये पूछा गया है इसमें। तो इसमें क्या होता है आपका? कांच में होता है। प्रकाश का न्यूनतम वेग होता है, क्योंकि निर्वात में और वायु में बहुत अच्छी तरीके से जो है प्रकाश चलेगा, लेकिन जैसे ही वो जल में जाएगा थोड़ा स्लो हो जाएगा उसका प्रकाश का किरण, और कांच में भी आपका वो न्यूनतम हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये हो जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है यहाँ पर इस तरीके से। अगला क्वेश्चन है कि दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। सातवां क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो आपका दर्पण जो दाढ़ी बनाने में प्रयोग किया जाता है, गेस लगाइए कौन सा? अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है। कौन सा? अवतल दर्पण। थोड़ा फास्ट चलेंगे क्योंकि पचास क्वेश्चन है। अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है। दूसरा, अगले बार आठवां क्वेश्चन है आपका, किसी बिंब का वास्तविक, कब वास्तविक प्रतिबिंब और समान साइज मतलब बराबर साइज में बनना है का प्रतिबिंब बनना है और प्राप्त करने के लिए जो उत्तल दर्पण होता है उत्तल लेंस के सामने कहाँ पर रखना है, वस्तु को कहाँ पर रखना है, ये दिखाना है। तो वस्तु को आपको कहाँ पर रखना पड़ेगा इसको बताना है। तो ये आपको रखना पड़ेगा फोकस दूरी की दोगुनी दूरी पर। कहाँ पर रखना पड़ेगा? फोकस दूरी की दोगुनी दूरी पर रखना पड़ेगा। ठीक है, फोकस दूरी की दोगुनी दूरी पर रखना पड़ेगा। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर ये है कि आपका जो मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, जो मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, कौन सा दर्पण लगा रहता है? चालक के सामने जो दर्पण लगा रहता है ओके, क्योंकि आप देखते हैं उसमें कितनी भी नज़दीक आपकी वो आ जाता है कोई भी पीछे चीज, तो वो आपको एडजस्ट करके दिखाता है। तो ऐसा कौन सा दर्पण आपको सही दिखा सकता है, ये दिमाग लगाना है। तो वो आपका उत्तल दर्पण होता है। कौन सा दर्पण होता है उसमें? आपका उत्तल दर्पण होता है। ठीक है, उत्तल दर्पण।
गोली दर्पण में फोकस अंतर मतलब फोकस का अंतर जो होता है वो और वक्रता त्रिज्या के बीच जो संबंध होता है, अभी हमने जो बताया वही। क्या हमने बोला था कि r बराबर टू एफ़ बोला था, r बराबर टू एफ़ बोला गया था। तो r बराबर टू एफ़ या f बराबर होता है r अपान टू, इनमें से कोई भी हो तो f बराबर r अपान टू यहाँ पर है, जो कि आपका यहाँ पर है सी नंबर। ये ये कुछ मैंने बोला ना कि याद कर लेना, ये बहुत आता है आपका, हर बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। यहाँ पर चलिए अगला ये है, इसमें क्या पूछा जा रहा है कि मोटर कार के हेडलाइट में किसका प्रयोग होता है। मोटर कार के जो आपका हेडलाइट होता है उसमें आपका कौन सा दर्पण, तो मैंने बोला मोटर कार भी मैंने बताया था कौन सा लेंस उसमें मतलब कौन सा प्रयोग होता था, अभी आपके सामने पता चला था ना कौन सा होता है, तो आपका होता है उत्तल दर्पण। उसमें बोला था मैंने दर्पण होता है, तो एक बार नहीं दो बार इसमें क्वेश्चन हमने ले लिया, भूल से ले लिया या समझ लीजिए कि अगला क्या है, बारह नंबर क्वेश्चन है, काल्पनिक प्रतिबिंब कब होता है, मतलब काल्पनिक प्रतिबिंब कब बनता है, काल्पनिक प्रतिबिंब आपका बनता है कब, जब काल्पनिक प्रतिबिंब जो होता है वो होता कैसा है, इसको बताना है। काल्पनिक प्रतिबिंब कभी बन सकता है, लेकिन उसका जो होता कैसा है, उल्टा होता है, सीधा होता है, दोनों टाइप होता है, कोई नहीं होता है, ये हमें बताना है। तो हमारा जो काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है वो होता है आपका उल्टा। कैसा होता है वो आपका उल्टा होता है, ठीक है, वो आपका उल्टा होता है। और उसके बाद हमारा जो अगला प्रश्न है इस पर चलते हैं। तो अगला प्रश्न कुछ इस तरीके से है, यहाँ पर देखिए इसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया कि किसी दर्पण से आप चाहे कितनी ही दूरी पर खड़े हों, किसी दर्पण से आप कितनी ही दूरी पर खड़े हों, आपका प्रतिबिंब सदैव सीधा प्रतीत होता है, संभवतः वह दर्पण कैसा होगा। मतलब आप कितनी भी दूर खड़े हैं किसी दर्पण से, परंतु आपका जो प्रतिबिंब वो है सीधा बन रहा है, तो बताइए वो दर्पण कैसा हो सकता है, उस दर्पण मतलब वो दर्पण कौन सा हो सकता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो वो दर्पण जो होगा आपका या तो समतल होगा या तो उत्तल होगा, तो यानी कि आपका ये इस तरीके से होगा। अगर समतल दर्पण हो, बोला जा रहा है समतल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसे बनता है, समतल समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब जो होता है वो कैसे बनता है, वो हमेशा काल्पनिक बनता है। कैसा प्रतिबिंब बनता है, काल्पनिक बनता है, ठीक है। तो आपको ये बताना है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, अगला क्वेश्चन ये है कि एक पंद्रह क्वेश्चन है, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, अपने क्षमता वाला सूत्र पर हम चलते चलते हैं, क्षमता वाला सूत्र हम समझ लेते हैं, उसके बाद लगाते हैं। हमारा जो P बराबर होता है वन अपान एफ होता है, क्या होता है, वन अपान एफ होता है, ठीक है। P का मतलब क्षमता, F का मतलब फोकस दूरी, पता हो गया। एक तब यहाँ पर लिखेंगे जब मीटर की चर्चा हुई रही तब, और अगर यही चीज आपका सेंटीमीटर में रहे तो आप सौ लिख दीजिएगा, तब आपका सेंटीमीटर में रहेगा। किसमें रहेगा, सेंटीमीटर में रहेगा, याद रखना। और ये इसमें भी आप होगा सेंटीमीटर, जिसमें पूछा जाए उसी का आप फार्मूला लगा दीजिए। तो बताइए इसमें क्या पूछे, इसमें आपका मीटर है तो मीटर है तो यहाँ पर एक मीटर रखा जाएगा, मतलब वन अपान, और जो इसका फोकस दूरी आपका होगा तो फोकस दूरी आपका, फोकस दूरी पूछा गया है क्या, आपका वन ही दिया गया, फोकस दूरी भी, फोकस दूरी भी वन दिया गया है, और वन आपका मीटर में, मीटर में ये था ना, किसमें है, मीटर में है, तो मैंने मीटर में लिए ये फार्मूला लिया, और एक आपकी फोकस दूरी एक मीटर भी है, एक मीटर मैंने रख दिया, तो ये मीटर और ये भी मीटर, मीटर से मीटर कैंसिल आउट, एक से एक कटा तो एक आया, कितना आया, एक आया। तो इसका मतलब हमारा क्वेश्चन में पंद्रह में कौन सा होगा, वन डी होगा। और एक बात, उत्तल में, उत्तल में हमारा कैसा होता है, पॉजिटिव में होता है, अवतल में हमारा निगेटिव में होता है। अभी इस टाइप का भी आपका बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ऑब्जेक्टिव, अभी ये भी आएगा, इसको याद कर लेना। इसमें हमारा पॉजिटिव होता है, उत्तल में कैसे होता है, पॉजिटिव मतलब plus में होगा, क्योंकि एक यहाँ पर माइनस में, माइनस plus दोनों रहेगा, तो याद कर लेना उत्तल में हमेशा पॉजिटिव में होगा, और अगर अवतल आ जाए इस जगह निगेटिव होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक। लेंस को इसको जब मापते हैं, इसको हम डायोप्टर डी में मापते हैं, या इसको हम हिंदी में लिखते हैं डायोप्टर। क्या लिखते हैं, डायोप्टर। तो आप डायोप्टर लिख सकते हैं, इसको हम डी लिख सकते हैं। ओके, ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं। यहाँ पर है अगला क्वेश्चन, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है। आपका किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी जो होती है वो कैसे होती है, तो उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो हमारी कैसी होती है, वो हमारी फोकस दूरी पॉजिटिव में होती है। कैसे होती है, पॉजिटिव में होती है। उत्तल लेंस की फोकस दूरी पॉजिटिव में होती है और अवतल लेंस की फोकस दूरी निगेटिव में होती है। याद करना, अपना दिमाग से लगा लेना, ठीक है। इस तरीके से हो गया। अठारह नंबर बोला टू डी क्षमता वाले फोकस, मतलब फोकस दूरी। अभी हमने बोला था क्षमता आपका टू डी है और आपका सेंटीमीटर में माप दिया गया है, मतलब मैं क्या करूं, यहाँ पर अगर मैं सौ रख दूं, कितना रख दूं, यहाँ पर मैं सौ रख दूं, अगर सौ बटा मैं कर दूं कितना, टू रख दूं, तो मेरा क्या आ जाएगा, काटूंगा तो हमारा कितना आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फिफ्टी, मतलब पचास आ गया। और पचास मैंने सेंटीमीटर वाला सूत्र है तो यहाँ पर सेंटीमीटर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, सेंटीमीटर। बस हमारा हो गया। इसका मतलब 50 सेंटीमीटर डी आएगा, इसका मतलब कौन सा आएगा, डी आएगा, तो हमारा डी क्वेश्चन का आंसर सही हो जाएगा। एकदम यार आसान है, इस क्वेश्चन से इस पूरे पीडीएफ से हमारे कर लेंगे आप, हंड्रेड परसेंट कर लेंगे, मुझे पता है। आप एक बार फिर से ट्राई कर लेना, कर लेंगे आप। चलिए अगला क्वेश्चन है नाइनटीन का। नाइनटीन में क्या बोला जा रहा है, किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, मतलब ऐसा कौन सा लेंस है जिससे आपका केवल केवल आपका काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, ये बताना है। तो मैं यहाँ पर बोलता है कौन सा है, वो अवतल दर्पण हो गया। कौन सा हो गया, अवतल, अवतल लेंस, मतलब लेंस की चर्चा हो रही है तो अवतल हो गया। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, किस उत्तल लेंस द्वारा फोकांतर आपका पचास है तो उसकी क्षमता फिर से वही सेंटीमीटर में है, तो आप पचास यहाँ पर रखो, सॉरी क्षमता पूछा गया है, इसको पहले आप हंड्रेड रखो, हंड्रेड के नीचे पचास रखो, पचास दूना सौ, दो डायोप्टर आ जाएगा टू। और एक बात, उत्तल है तो पॉजिटिव में रहेगा, मतलब ये टू डी पॉजिटिव में रहेगा, मतलब टू हमारा पॉजिटिव में यहाँ पर है, डी पर, बीस में इसका मतलब डी सही होगा। एकदम हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन क्लियर कर लेना ताकि आपको कभी फंसने की बात न रहे, और बहुत आता है ये मान के चलना। हमारा क्वेश्चन अगला ये है, यहाँ पर अगला क्वेश्चन में है इक्कीस नंबर में कि प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किस उपकरण से संभव होता है, मतलब कौन से उपकरण पर प्रकाश का जो वर्ण विक्षेपण बनाते हैं, जो मतलब वर्ण विक्षेपण समझ रहे हैं ना, उनके वर्ण को हम रंगों का अलग करते हैं तो कहाँ पर उसको करते हैं, दर्पण पे करते हैं, लेंस पे, प्रिज्म पे, कहाँ पर करते हैं, याद हो गया होगा ना, प्रिज्म पे करते हैं। कहाँ पर करते हैं, प्रिज्म पर करते हैं, मतलब सी प्रिज्म सही होगा। क्या सही होगा, प्रिज्म सही होगा। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन, प्रकाश के किरणों के समूह को क्या कहते हैं। जो किरण का समूह होता है वो तो आपको पता ही है कि उसमें बोलते हैं उसको हम किरण पुंज बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, किरण पुंज बोलते हैं। वेरी सिंपल क्वेश्चन है, कहने का मतलब आप लगा सकते हैं, कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, सरल सूक्ष्मदर्शी में आपका प्रयोग होता है, जो सरल सूक्ष्मदर्शी होता है उसमें कौन सा मतलब दर्पण प्रयोग होता है, लेंस प्रयोग होता है, लेंस भी प्रयोग होता है, दर्पण भी प्रयोग होता है, कौन सा होता है इसको ध्यान रखना है। तो सरल सूक्ष्मदर्शी जो होता है आपको दर्पण प्रयोग होता है, उसमें कौन सा होता है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी नहीं याद रखना, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी नहीं है, सरल सूक्ष्मदर्शी, इसलिए इसमें दर्पण का यूज होगा। तो इसमें कौन सा यूज होगा इसको ध्यान देना है आपको, इसमें उत्तल दर्पण यूज होगा, कौन सा उत्तल दर्पण होगा। फिर उत्तल लेंस की क्षमता होती है, उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है वो कैसी होती है, ऋणात्मक होती है, धनात्मक तो वो पॉजिटिव में होती है, अभी इसके पहले मैंने बार बार बोला है, इसका मतलब इसमें हमारा धनात्मक होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है, इसमें देखते हैं पहला पच्चीस है, किसी गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या पचास है तो फोकस दूरी क्या होगी। वक्रता त्रिज्या मैंने बोला, वक्रता त्रिज्या के मतलब समझ रहे हैं ना, फोकस दूरी इसमें पूछा गया है तो अब आप समझ सकते हैं ये कैपिटल आर बराबर क्या होता है, टू एफ होता है, कैपिटल आर बराबर क्या होता है, टू एफ होता है, मतलब वक्रता त्रिज्या पूछा गया है, यहाँ पर पचास है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर एफ है, एफ यहाँ पर छोड़ दीजिए, टू को इधर बटे में ला के काट दीजिए तो पच्चीस आ जा रहा है, क्या आ जा रहा है, पच्चीस आ जा रहा है, मतलब हमारा पच्चीस में क्या हो जाएगा सही, इसमें क्या हो जाएगा सही, सी हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से तो उसे काटेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा ना, हो गया। अगला अवतल लेंस की क्षमता होती है, अवतल लेंस की जो क्षमता होती है वो किसमें होती है, ऋणात्मक में होती है, वो किसमें होती है, ऋणात्मक, मतलब यहाँ पर पहला सही हो जाएगा, छब्बीस में कौन सा हो जाएगा, पहला। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर है, इसमें वही है आपका एक मोटर फोकस दूरी वाले में आपका लेंस की जो क्षमता होगी, लेंस की क्षमता जो होगी अभी मैंने बताया था कि इसमें क्या होगी, वन डी होगी, मतलब आपका ये होगा। इसको पहले एक बार बताया गया है। उत्तल लेंस को क्या कहते हैं, उत्तल लेंस को आपको पता है कि इसमें अभिसारी अपसारी दो लेंस होते हैं अलग से, इसमें कौन सा लेंस होता है इसको बताना है, इसको आपको बताना है तो ये अभिसारी होता है और अवतल जो होता है अपसारी होता है। अभी वो भी आ जाएगा क्वेश्चन, ऐसा नहीं है वो भी आ जाएगा, डराना मत। ये आ गया अगला, कि किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, किस वस्तु से वस्तु का प्रतिबिंब जो है बड़ा बनता है, वो कौन सा दर्पण होता है, इसको बताना है। उसमें कौन सा दर्पण होता है, वो आपका अवतल दर्पण होता है। कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। ओके, ठीक है, क्योंकि उसमें reflection ऐसे फैलता है तो ऐसे बड़ा बनेगा प्रतिबिंब। चलिए ठीक है, अब यहाँ पर देखिए अवतल लेंस को क्या कहते हैं? अवतल लेंस को बोला उसमें अवतल को अभिसारी, तो इसको अपसारी बोलते हैं, मतलब सी सही होगा इसमें। अगला क्वेश्चन चलते हैं आपका इकतीस नंबर। इकतीस नंबर क्वेश्चन में देखते हैं क्या है कि प्रकाश का न्यूनतम वेग कहाँ पर होता है, मतलब कम से कम वेग कहाँ होता है। इसके पहले हमने बता दिया था कि प्रकाश का न्यूनतम वेग कहाँ पर होता है, कम से कम आपका कांच में होता है सबसे कम, ठीक है। जल में, वायु में, निर्वात में तो होता ही है, और उसके बाद जल में, उसके बाद कांच में होता है इस कम स्पीड की तरफ। किस दर्पण से हमेशा वस्तु छोटा और छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, ये बताया जा रहा है। तो इसमें जो छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है उत्तल लेंस से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जहां पर भी दिक्कत हो कमेंट कर देना, और कोई दिक्कत हो कमेंट करने के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। व्हाट्सएप नंबर हमारा क्या है, nine seven nine two five zero six one six nine पर हमें चैट भी कर सकते हैं। टाइम मिलते ही हम आपका रिप्लाई करेंगे। यहाँ पर है आपका, जब प्रकाश की किरण हवा से कांच में प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है, मतलब आपकी किरण जो है हवा से कांच में जैसे ही प्रवेश करती है तो मुड़ जाती है। किधर मुड़ती है? अब आप दिमाग लगाइए, मैंने इसको पढ़ाया है, इसके पहले पार्ट मैंने पढ़ाया था कि अपवर्तन में जब यहाँ पर एक अभिलंब होता है, यहाँ से प्रकाश किरण जब आती है तो हमेशा जैसे ही सघन माध्यम में कभी कभी आए, सघन माध्यम में आती है तो अभिलंब तरफ झुकती है, इधर इसको इसको जाना चाहिए लेकिन ये अभिलंब तरफ झुकती है। अगर यहाँ पर विरल माध्यम है, विरल माध्यम में जाता है तो अभिलंब से दूर हटती है। किधर हटती है? अगर इसको इधर जाना हो तो इधर हटती है। दिमाग लगाइए, मैं दोनों तरफ तीर लगा के बना रहा हूँ। अगर ये इधर से जा रही है, सघन से विरल में जा रही है तो अभिलंब से दूर हटेगी, और जब अभिलंब विरल से सघन में आ रही है तो अभिलंब की तरफ झुक जाएगी। तो इसका मतलब अभिलंब से दूर जाएगी कि निकट जाएगी, इसको आप समझना है। यहाँ से अभिलंब के निकट आएगी, मतलब पास में, ठीक है। किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, किस वस्तु किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब जो है बड़ा बनता है, इसको बताना है। वो आपका बनता है अवतल दर्पण। किससे बनता है? अवतल दर्पण पर आपका प्रतिबिंब जो होता है वो बड़ा बनता है, मैंने बोला था इसके पहले ना। अगला क्वेश्चन चलते हैं, ये है लेंस जो है, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है? लेंस में फोकस की संख्या जो होती है वो कितनी हो सकती है? लेंस में फोकस की संख्या, इसको आपको पक्का पता होगा, मुझे पता है कि आपको पता होगा कितनी होती है। दो, प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस, दो फोकस होते हैं, आपको पता है। और प्रकाश के अपवर्तन के नियम में कितने होते हैं, वो भी दो होता है, आपको पता है। ये भी दो पर होता है, इसको भी पता है, दो होता है। याद रखना, बहुत इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी। इसके बाद मैं सभी पार्ट के लेकर आऊंगा, चिंता मत करिए। कमेंट करना, लोगों में शेयर कर देना, अपने दोस्तों में ग्रुप में शेयर कर दीजिए इस पीडीएफ को, और बता दीजिए, वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अगला क्या है, प्रकाश प्रकाश के परावर्तन के नियम क्या है? प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है बोला जा रहा है, तो दो होता है, परावर्तन और अपवर्तन दोनों के दो नियम है, दोनों का दो नियम है, पता ही है। अपवर्तन कोण, अपवर, आपका आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं, और आप आपतित किरण और अभिलंब के अभिलंब और वो सब परावर्तित किरण तीनों मतलब एक ही तल पर होते हैं। ये ऐसे कुछ नियम है, आप समझ सकते हैं। अगला चलते हैं अड़तीस नंबर, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, मतलब किसी माध्यम में जो अपवर्तनांक, अपवर्तनांक पता है कि आपका जो होता है साइन आर उसका कोण और उसके साइन ज्या के क्या होता है अनुपात में होता है, साइन आई साइन आर बटा में होता है। तो अभी ये जो भी सूत्र होगा वही होगा, लगभग हमारा ये सूत्र है, पहला सूत्र है, तो मतलब मेरा पहला इसमें सही हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। तो यहाँ पर है एक उत्तल लेंस होता है, एक उत्तल लेंस जो होता है आपको पता है, या तो आपका वो अभिसारी अपसारी में से होगा, नहीं तो इसमें क्या होगा, उत्तल लेंस कुछ इस तरीके से होता है, मतलब किनारे किनारे पर पतला बीच में मोटा होता है, तो उसमें क्या किनारे की अपेक्षा बीच में मोटा होता है, मतलब सी सही होगा, लगभग आपका क्या सही होगा इसमें सी सही होगा, तो ये सही होगा। अवतल लेंस का आवर्धन एम बराबर होता है, एम किसके बराबर होता है, एम बराबर क्या होता है आई अपान ओ, क्या होता है अपान ओ, अगर ये ना हो तो आपका वी अपान यू, क्या वी अपान यू, मतलब इसका सूत्र हमारा डी में है, क्या है इसमें डी में है और बी में है यहाँ पर। तो आपका यहाँ, यहाँ पर क्या ध्यान देना है, अवतल लेंस के बारे में चर्चा की गई है, तो लेंस का हमारा ये होता है आवर्धन क्षमता, तो अभी इस पर कंफ्यूजन में है, यहाँ पर आप उसको कंफ्यूजन करें, यहाँ पर डी पर मैं लगा रहा हूँ लेकिन यहाँ पर बी सही है, ठीक है। तो ये अब ध्यान मत देना, अभी इसको मैं ऑब्जेक्शन में रख देना, बाद में देखा जाएगा, इसका कमेंट कर देना कि आखिर इसमें सही कौन सा होगा। ओके, चलिए अगले पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन इसमें है सोलर कुकर में प्रयोग किया जाता है। सोलर कुकर में मतलब क्या प्रयोग किया जाता है इसको बताना। सोलर कुकर में आपका क्या प्रयोग किया जाता है, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, इन सब में से क्या प्रयोग किया जाता है, तो आपका अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है। क्या प्रयोग किया जाता है, अवतल दर्पण। उत्तल लेंस में जब प्रतिबिंब जो है फोकस और दुगने फोकस बीच में रखा जाए, कोई वस्तु रखे, तब उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा ये बताना है। फोकस और मुख्य फोकस के बीच में रखा जा रहा है, इसमें तीन चार स्थितियां, इसका मैं शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा, हंड्रेड परसेंट आपको वहां समझ आ जाएगा। एक बार आप उसको देख लीजिएगा, बहुत जल्दी बनाऊंगा, उसको देख लेंगे तो आपको बातें समझ में आ जाएगी। फिर भी इसमें हम जो सही है इसको बता दें, इसमें बड़ा और वास्तविक बनेगा। कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा और वास्तविक बनेगा। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये है आपका, यहाँ पर बोला जा रहा है कि दो वक्री पृष्ठों से घिरे ठोस माध्यम को क्या कहते हैं। दो वक्री पृष्ठ हो और उससे घिरे हुए उसको माध्यम को क्या कहते हैं, तो ये बताना है। उसको आप बताइए। जैसे यहाँ पर है आपका ऐसे गोली पृष्ठ है और इधर से भी गोली पृष्ठ है, इसको क्या बोल देंगे, तो अब ये टोटल बन जाएगा गोली पृष्ठ। क्या बन जाएगा, गोली लेंस बन जाएगा, क्योंकि इधर आपका अवतल और उधर इधर भी आपका अवतल ऐसे चिपक गया था, गोली पृष्ठ बन गया, सॉरी गोली लेंस बन गया। तो गोली लेंस हो गया, इसमें सही कौन सा सही होगा, गोली लेंस। इनमें से कौन सा दर्पण का सूत्र है, दर्पण का सूत्र आपको पता होना चाहिए कि दर्पण का सूत्र क्या होता है। दर्पण का सूत्र आपको अगर नहीं पता है तो आपको सवाल लगाने में प्रॉब्लम हो जाएगी। ये होता है आपका ये, देखिए मैं वैसे भी बताता हूँ, वन अपान एफ बराबर one upon V plus one upon U.
ये आपका होता है दर्पण का, ठीक है। लेकिन इसका अगर हम उल्टा कर दें या फिर अगर हम इधर वन साइड या फिर इधर कर दें तो आपका वन अपान यू से स्टार्ट होगा, वन अपान वी कुछ इस तरीके से रहते आपका लेंस हो जाएगा। दोनों सूत्र में plus माइनस का डिफरेंस है, ये ध्यान दे देना, देख लेना। चलिए हम अगले सवाल पर चलते हैं। चौवालीस बाद पैंतालीस है, पैंतालीस है। जो दंत विशेषज्ञ होते हैं मरीजों के दांत का बड़ा करने के लिए, देखने के लिए आपका कौन सा दर्पण प्रयोग करते हैं, ये है। तो इसमें आपका दर्पण प्रयोग करते हैं अवतल दर्पण। कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण प्रयोग करते हैं। उत्तल दर्पण के प्रकाशित केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में अगर वस्तु रखी जा रही है तो प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी, मतलब प्रतिबिंब कैसा बनेगा। तो प्रतिबिंब जो हमारा बनेगा वो बनेगा आभासी और सीधा बनेगा, ठीक है। अब इसके बाद आपका यहाँ पर है सैंतालीस, कौन सा है? सैंतालीस। सैंतालीस में अवतल दर्पण के मुख्य फोकस और प्रतिबिंब बीच में रखा है तो स्थिति कैसी होगी, तो इसमें आपका होगा क्या, अनंत पर बनेगा। कैसा बनेगा इस प्रतिबिंब जो जहां बनेगा अनंत पे बनेगा। उत्तल लेंस के मुख्य फोकस पर रखे प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी, उत्तल लेंस पे। अवतल पे देखिए, अवतल पे अनंत बन रहा है। अगर हम मुख्य फोकस पे याद कर लेना कि अवतल दर्पण में जब हम मुख्य फोकस पे रख रहे हैं तो वो हमारा प्रतिबिंब अनंत पे बन रहा है, और इसमें क्या हुआ, जब मुख्य फोकस पे जब रख रहे हैं उत्तल लेंस में वही बात है, ये दर्पण था ये लेंस था, इसमें मुख्य फोकस पे रख रहे हैं तो हमारा प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, हमारा बनेगा अनंत पर। अनंत पे कब कब बन रहा है, दर्पण में अवतल पे रखा जाएगा तब अनंत पे बनेगा। मुख्य फोकस पे अगर कभी भी दर्पण में रखा जाए तब अनंत बनेगा, और उत्तल लेंस में रखा जाएगा तब अनंत पे बनेगा। अनंत वाला अगर आपका याद हो गया है तो आगे चलते हैं। यहाँ पर आपका लास्ट पेज आ गया है, ठीक है। आपका गोली दर्पण बोला जा रहा है, गोली दर्पण का जो होता है, गोली दर्पण में इसमें आपका वक्रता केंद्र से किस अक्ष पर निरूपित किया जाता है, जो वक्रता केंद्र होता है उसको कैसे निरूपित किया जाता है इसको बताना है, तो इसको बताना है, ठीक है। तो <clears throat> बताइए वक्रता वक्रता केंद्र जो होता है उसको कैसे हम बताते हैं, जो गोली दर्पण होता है उसमें इसको हम कैसे बताते हैं इसको बताना है। तो उसको हम सी से बताते हैं, वो क्या होता है, सेंटर होता है, सी होता है, याद कर लेना सी होता है। और जब ध्रुव की बात होती है वही पी होता है, ठीक है। तो इसको आपको समझना है। एफ जो होता है फोकस दूरी होता है, इसको आप समझ लेना है धीरे धीरे करके सब, ओके। वो जो होता है केंद्र भी होता है, लेकिन ये आपका प्रकाशिक केंद्र और इसमें आपको ध्यान देना है। चलिए यहाँ पर आ जाता है निर्वात में प्रकाश की चाल, वही तीन गुणा दस की घात आपका ये होता है, इसको याद कर लेना, इतना था, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा क्वेश्चन था और हमारा यहाँ पर आंसर की है, सभी का आंसर की यहाँ पर है। आपको जब इसका पीडीएफ पाएंगे, इस आंसर की से आप पूरा क्या कर लेना है, आपको रीड कर लेना है और अपना पहले लगाना है, बाद में अपने आप को आजमाना है कि मैं सही लगा रहा हूँ गलत लगा रहा हूँ। And thanks for watching my videos and PDF. Please visit my YouTube channel Techno plus study channel पर आपको विजिट कर लेना है और इसी तरीके की पीडीएफ को पाएंगे और इसी तरीके की कोशिश हम करेंगे आपके लिए मैटर लेकर आए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अदर ग्रुप में शेयर भी कर देना। इस पहले मैंने chemistry का लाया हूँ, इसी तरीके का पीडीएफ उसमें भी है, ये मैंने physics का लाया और आपका बायोलॉजी का भी लेकर आऊँगा और पूरे पूरे सभी पार्ट का मैं इसमें का ऑब्जेक्टिव टाइप लेकर आऊँ, साथ ही साथ मैराथन भी लेके आ रहा हूँ। परीक्षा से पहले पहले मैं सारा सॉल्व कराने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। हो सकता है कि आपका परीक्षा से पहले मैं करा ही दूँ, बट आपका रिस्पांस मिलेगा, आपका सपोर्ट रहेगा तो मिलेगा, जरूर सपोर्ट देना और रिस्पांस देना, तभी हम यहाँ पर वीडियोज आपके लिए लेकर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से समझ में अगर आ गया हो तो कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया तो, तो भी कोई बात नहीं, ओके। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको आज मैंने यहाँ पर दिया। फिर हमारा जब वीडियो आएगा तो आपको मिल जाएगा अगर आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो। मेरा सेकंड चैनल है master ji mobile tech channel, जरूर उसको चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वहाँ पर भी आपको मोबाइल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी कुछ अर्निंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं जो आपको पढ़ने के साथ साथ आपको कुछ अर्निंग करवाए, ठीक है। तो याद कर लेना, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में master ji mobile tech channel, my second channel, please visit and subscribe that channel, support, okay. चलिए।